पुलापपा बहुदा वर्ष्पन का पुनरागमन हुआ करता है। भोजन का समय टल जाता या उसका परिणाम पूनरागमना होता अत्वा बाजार से कोई वस्तु आती और ना मिलती तो रोने लगती थी। उनका रोना सिसकना साधारन रोना ना था। वेकला फाल फाल कर रोती थी। उनके पतिदेव को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था। बेटे तरुण हो होकर चल बसे थे। अब एक भतीजे के अलावा और कोई ना था। उसी भतीजे के नाम पर उन्होंने अपनी सारी संपत्ति लिए। भतीजे ने सारी संपत्ति लिखाते समय खूब लंबे चोड़े वादे किये। किन्तु ये सब वादे केवल कुली डीपो के दलालों के दिखाये हुए सब जबाग थे। यद्यब भी उनकी संपत्त की वार्षी काय डेड़ दो सो रुपए से कमना थी तधाप भी बूढ़ी काखी को पेट बर भोजन भी कठिनाई से मिलता था इसमें उनके भतीजे पंडित उद्धिराम का पराद था अथवां उनकी अधांग्रीनी स्रीमती रूपा का इसका निर्णय करना सहज नहीं बुढ़ी राम सभाव के सज्जन थे कित उसी समय तक जबकि उनके कोश पर आशना आए रूपा सभाव से तीव्र से ही पर इस्वर से डरती थी अतेव पूरी काकी को उसकी तीव्रता उतनी ना खलती थी चितनी बुढ़ी राम की बर्मन साहज बुढ़ी राम को अभी-कभी अपने अत्याचार का खेध होता था विचारते कि इसी संपत्ति के कारण मैं इस समय भला मानुस गुना बैठा यदि भावति का स्वासन और सूखी सहान भूति से इस्थित में सुधार हो सकता हो उन्हें कदाचित कोई आपत्ति मा होती परन्तों विशेजवे का भय उनकी सुचेष्ठा को तबाय रखता था यहां तक कि यदि द्वार पर कोई भला आदमी बैठा होता और बूढी काकी उसमें अपना राग रापने लगती तो वह आग हो जाते और घर में आकर उन्हें चूर से डानते लड़कों को बुढ़ों से स्वाभावी विद्वेश होता ही है और फिर जब माता पीता का ये रंग देखते तो वे बूढी काकी को और सताया करते कोई चुक्की काट कर भागता कोई इंपर पाने की कुल्डी कर देता काकी चीख मार कर रोती परंत यह बात प्रसिद्ध थी कि वाक किवल खाने के लिए रोती है अतेव उनके समताप और अंतरनाद पर कोई ध्यान नहीं देता था हाँ काकी क्रोधातुर होकर बच्चे को गालियां देने लगती तो रूपा घटना स्थर पर आ जाती इस भैसे काकी अपनी जीवा कृपान का कदाचिती प्रयोग कर दी थी यद्धर भी उपद्रो सांत का यह उपाय रोने से कहीं अधिक भी योगता था संपूर्ण परिवार में यदि काकी से किसी को नुड़ाग था तो वह बुद्धिरां की थोटी लड़की लाड़ली थी लाड़ली अपने दोनों भाईयों के भैसे अपने हिस्से की मिठायी चबैना गुड़ी काकी के पास पैट कर खाया करती थी यही उसका रच्छागार था यद्धर भी काकी की सरण उनकी लोलुकता के कारण बहुत महंगी परती थी तदा पी भाईयों के अन्याय से सुरच्छा कहीं सुलब थी तो बस यहीं इसी स्वार्थान पूलता ने उन दोनों में सहान भूति का आरूपन कर दिया था रात का समय था बुद्धिराम के द्वार पर सहनाई बज रही थी और गाउं के बच्चों का जुन्द विसमें पून नेत्रों से गाने का रसा स्वाधन कर रहा था चारपाईयों पर मिहमान विश्रां करते हुए नाईयों से मुक्या लगवा रहे थे समी फड़ा भांट विरुदावली सुना रहा था और कुछ भावग्य मिहमान भी वाह वाह पर ऐसे कुछ रहे थे मानो इस वाह वाह का यथार्थ में बही अधिकारी हुए दो एक अंग्रेजी पढ़े हुए नवीवक इन विवहारों से उदासीन थे वे इस गमार मंडली में बोलना अथवा सम्मिलित होना अपनी प्रतिष्ठा के प्रतिकूल समझते थे आज गुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलग आया है यहां उसी का अग्सव है घर के वीतर इस्तियां गार ही है और रूपा मेहमानों के लिए भोचन में बस्तिकी बड़ियों पर कड़ा चड़ रहे थे एक में पूडियां कचोरियां निकल लही थी दूसरे में अन्यपकवान बनते थे एक बड़े हंडे में मसालेदार तर्कारी पक लही थी खीये और मसाले की चुदा वर्धक सुगंदी चारो और फैले होई थी बूड़ी काकी अपनी कोठरी में शोप में विजार की भागती पैठी होई थी यह अस्वाद मिस्रित सुगंद उन्हें पेचैन कर रही थी विमन ही मन विजार कर रही थी संभवता मुझे कुडिया ना मिले इतनी देर हो गई कोई भोजन लेकर नहीं है मालूम होता है सब लोग भोजन कर चुके हैं मेरे लिए कुछ ना बचा यह सोचकर उन्हें रोना आया परन्तु अब सकुन के भैसे वो रो ना सकी अहां कैसी सुगन्दी है अब मुझे कौन पूछता है जब रोटियों के ही लाले पड़े है तो वैसा भागी तहां कि भरबेट पूरिया मिले यह विचार कर उन्हें और रोना आया कलेजे में हूख सी उठने लगी परन्तु रूपा के भैसे उन्होंने फिर मौनधारण कर लिया बूढी काकी देज तक इन्हीं दुखदाई विचारों में दूबी रही घी और मसाले की सुगन्दी रहराग कर मन को आपर से बाहर कर देती थी बूढी काकी देज तक इन्हीं दुखदाई विचारों में दूबी रही घी और मसाले की सुगन्दी लाराग कर मन को आपर से बाहर किये देते थी मुह में पानी भरभा आप आता पूडियों का स्वाद सुनन करते फिर्दय में गुद्गुदी होने लगी थी इसे पुगारूं आज लाड़ली बेटी भी नहीं आई दो छोकरे सदा दिख दिया करते हैं आज उनका भी कहीं पता नहीं कुछ मालूम तो होता कि क्या बंढ़ा है बूड़ी काखी की कलपना में पूरियों की तस्वीर नाच गई खूब लाल लाल फूली फूली नरम नरम होंगी रूपा ने भली भात भोजन किया होगा पचवरियों में अजवाईन और इलाची की महकार ही होगी एक बूड़ी मिलती तो जरा हाग में लेकर देखती क्यों न चल कर कड़ा के सामने ही बैटूंग पूनियां चंचंचंच कर तयार होंगी कड़ा से गरम गरम निकल कर धाल में रखी जाती होंगी फूल हम घर में भी सूंग सकते हैं परनतु वाटिका में कुछ होर बात होती है इस प्रकार निर्णय करके बुढिका की उकुडू बैटकर हाथों के बल सरक्ती हुई बड़ी इकठिनाई से चौकर से उतरी और धीरे धीरे रेंगती हुई कड़ा के पास जा बठी यहां आने पर उन्हें उतना ही धैले हुआ जितना भूके कुट्यों को खाने के सम्मुख बैटने में होता है तो रूपा उसमें कारभार से उद्विन हो रही थी कभी इस कोठे में जाती कभी उस कोठे में कभी कड़ा के पास जाती कभी भंडार में किसी ने बाहर से आकर कहा महराज ठंड़ ही मांग रहे है ठंड़ ही देने लगी इतने में फिर किसी ने आकर कहा बाठ आया है उसे कुछ दे दो बाठ के लिए सीधा निकाल लए थी कि तीसरे आदमी ने आकर पूछा, अभी विज़न तयार होने में कितना भी लंब है, जरा ढूल मजीरा उतरार दो, बेचारी अखेली इस्त्री, दोड़ते दोड़ते व्याकुल हो रही थी, जुजलाती थी, कुर्ती थी, परंत कोध ब्रकट करने का हौसर न पाती थी, पानी पी ले, अथवा पंका लेकर चले, यहां भी खटका था, कि जरा आँखटी और चीजों की लूट बची, इस अवस्था में उसने बूड़ी काकी को खड़ा के पास बैठी, देखा तो चल रही, खुरूध ना रूख सके, इतना भी ध्यान ना रहा, कि पड़ोशी न और दोनों हातों से चटक कर बोली, ऐसे पेट में आगल गी है, पेट है या भाड, खोट्री में बैठते हुए कि अदम उठता था, अभी मेहमानों ने नहीं खाया, भगवान को भोग नहीं लगा, तब तक धैरे ना हो सका, आखर चाती पर सवार हो गई, जग जाए ऐसी दिन भर खाती ना होती, तो जाने किस हांडी में मुह डालती, जाँ देखेगा तो कहेगा कि बुढ़िया भर पेट खाने को नहीं पाती, अभी तो इस तरह मुह बाय फिरती है, डायन ना मरे ना मांचा छोडे, ना बेचने पर लगी है, ना कटवा कर दम लेंगी, इतनी थूसी है, ना जाने कहां बस महों जाता है, बला चाहती हो, तो जाता कोठरी में बैठो, जब घर के लोग खाने लगेंगे, तब तुन्हें भी मिलेगा, तुम कोई देवी नहीं हो, कि चाहे किसी के मुह में पानी ना जाए, प्रण तुम्हारी फूजा पहले हो जाए, ब संभून विचार और संभून भार उसी और आकरसित हो गये थे, नदी में तो कागार का कोई भिहत खंड कटक गिरता है, तो आस पास का जल संभू चारो और उसी स्थान को पूरा करने के लिए दोड़ता है, भोजन तयार हो गया है, कांगल में पत्तेले पड़ गई, मिहमा के नाई और सेवंगर भी उसी मंदिनी के साथ किंदु कुछ हट कर भोजन करने बठे थे, रंदु सब्धता अनुसार चब तक सब के सब ना खा चुके कोई उट नहीं सकता था, दो एक मिहमान जो कुछ पढ़े लिखे थे, सेवकों के दिरधार पर जुजला रहते, वे इ कहां से, कहां आबे, उन्हीं रूपा पर प्रोध नहीं था, अपनी जल्दवाजी पर दुख था, सची तो है, जब तक मिहमान लोग भोजन ना कर चुकेंगे, घरवाले कैसे खायेंगे, मुझसे इतनी देरी भी ना रहा गया, सब के सामने पानी उतर गया, अब जब तक क कोई बुलाने नहीं आएगा, ना जाओंगे, नहीं मन इस प्रकार का विचार करते, आप बुलानी की प्रतीच्चा करने लगी, परंत घी की रुचकर सुवास, बड़ी धैर, प्रतीच्चक पतीथ हो रही थी, उन्हें एक एक पल, एक एक यूग के समान मालूम होता था, पत्तर बिच गई होगी, अब महमान आ गए होंगे, लोग हांक पर थूर हैं, नाई पानी दे रहा है, मालूम होता है, लोग खाने बैठ गए, जवनार गाया जा रहा है, क्या विचार कर अमन को बहलाने के लिए लेट गए, दीरे दीरे एक गीद गुराने लिए, उन्हें मालूम हुआ कि मुझे गाते देर हो गए, क्या इतने देर तर लोग रोजन पर ही रहे होंगे, किसी की आवाज सुनाई नहीं देती, और वस ही लोग खापी कर चले गए, मुझे कोई बुलाने नहीं आया, रूपा चिड़ गई है, क्या जाने ना बुलाए, सूचती हो कि जाप ही आवेंगी, और कोई महमान तो नहीं यो उन्हें बुलाओं, पूरी काती चलने को तयार होई, यह विश्वास कि एक नेट में पूरियां मसालेदार तरकारियां सामने आएंगी, और कि स्वादेंद्रियों को खुत-खुताने लगा, उन्होंने मन में तरह तरह के म मसे दार मालूम होगी, चाहे कोई बुरा माने, चाहे भला, मैं तो मांग मांग कर खाऊंगी, यही ना लोग कहेंगे, यही विचार नहीं, कहां करें, इतने दिनों बाद पूरियां मिल लहीं हैं, तो थोड़ा मू जूढा करके थोड़ी ही उड़ जाऊंगी, वागुरू विध्या कलपना ही थी, मिमान मंडेली अभी बैठी हुई थी, कोई खाकनों उलियां चाटता था, कोई तिर्चे नेत्रों से देखता था, और लोग अभी खा रहे थे, या नहीं, कोई चिलता में था, कि पत्तल पर पूनियां छूड जाती हैं, किसी तरह इन्हें भीतर र पुकार नहीं रगी, अरे या बुढिया कौन है, कहां से आई, देखो किसी को छूना दे, बढ़िपुद्धिराम काकी को देखते ही, कोच से तिर्मिला आ गये, पूनियों का धाल ये खड़े थे, धाल जमीन पर पटक दिया, और जिस प्रकार निरदई महाजन ने किसी ब कस रिटते हुए लाकर और ये अंधेरी कोट्स्री में थाम से पठक दिया, आसा रूपी वाटी का लूग एक छोके में फिनिस्ट हो गई, मेंमानों ने भोजन किया, घरवालों ने में भोजन किया, बाजेवाले धोबी, चमार भी भोजन कर चुके थे, परंतु पूढिक काकी को किसी ने ना पुजा, बुद्धी राम और उपा दोनों ही पूड़ी काकी को उनकी निरलज्जता के लिए दंड देने का निश्चे कर चुके थे, उनकी बुढ़ापे पर, दीनता पर, हत्ग्यान पर किसी को करुणा ना आई, अकेली लाडली उनके लिए कुड़ रही थी, लाडली को काकी से अतंत प्रेम था, विचारी भोरी ले थी, बाल विनोत अर्चन चलता की उसमें कंद तक ना थी, दोनों बार जब उसके माता पिता ने काकी को निर्देता से घसीटा, तो लाली का इख्रिदय हैट कर रहे गया, वह जुचला रही थी कि हम लोग काकी को क्यों बहुत सी पूरिया नहीं दे देते, क्या मेहमान सब की सब खा जाएंगे, और यदि काकी ने मेहमानों से पहले खा लिया, तो क्या भी गड़ जाएगा, वह काकी के पास जाकर उन्हें धैरे देना चाती थी, पर उन्तों माता के भय से ना जाती थी, उसने ले जाना चापी थी, उसका हिदय अधी हो रहा था, बूरी काकी मेरी पास सुनते ही उड़ बैटेंगी, पूरिया देखकर कैसी प्रसन्द होंगी, मुझे खूब प्यार करेंगी, रात को ग्यारा बज गया थे, रुपा आंगन में पड़ी सो रही थी, लाडली की आँखों में नीद ना आती थी, काकी को पूरिया किलाने की खुसी उसे सोने ना देती थी, उसने कुड़ियों की पिटारी सामने रखी, जब विश्वास हो गया कि अम्मा सो रही है, तो रहा चुपके से उठी और विचागने लगी, कैसे चलूँगा, चारो और अंधिरा था, कि यवाज जूले में आग स उनकी पूँच, उनकी गदा वास्पश्ट दिखाई दे रही थी, मारे भैके उसने आखे बंद कर ली, इतने में खुटा उठ बैठा, राडली को धाड़ा सुआ, तैई सोय हुए मनुस्यों के बदले एक भागता हुआ खुटा उसके लिए अधि धैर का कारण हुआ, उस जैसे मालूम हुआ, कि जैसे कोई पहार पर उड़ाय लिये जाता है, उसने के पैर बार बार पत्थरों से टकराए, जब तक किसी ने उसे पहार पर से पठका, मुर्चित होई, तववा सचेत हुई, तो किसी की जरा भी आहत नम लिए, समझी, सब लोग खापी कर सो गए, और उसके साथ मेरी तजुदी लिए सोगे, रात कैसे कटेगी, राम, क्या हो, पेट में अल नहीं धरत रही है, हां किसी ने मेरी सुदी ना ली, क्या मेरा पेट काटने से धन जुड जाएगा, इन लोग वो इतनी विदया नहीं आती, कि ना जाने वुड़िये कम गड़ ज मैं नियागन में चली गई, तो क्या बुधिराम से इतना कहते ना बनता, कि ताकि लोग खाना खा रहे हैं, फिराना, मुझे भसीता, पटता, वहीं पूरियों के लिए, दूपा ने सब के सामने गालियां दी, उन्हीं पूरियों के लिए, इतनी दुर्गेती करने पर भी, उनका पत्तर का कली दना पसी जा, सब को खिलाया, मेरी बात तक न पूची, जब तब ही ना दी, तो अप्या देगी, यह विचार कर, काकि निराश्में जंतोस के साथ, लेट के, कलानी से गला भार आया था, परन्त मिमानों के भैसे, रोती ना थी, सहसा कानों में आवाज काकी उखों में पूरिया लाई हूँ, काकी ने लाडली की बोली पहचानी, चपट उठी, तो नोहाते से लाडली को टर्टोला और कोद में बिठा लिया, लाडली ने पूरिया निकाल कर, काकी ने पूचा, क्या तुमारी अम्माने भी है, लाडली ने कहा, नहीं, क्या मेर काकी पूरियों पर तूट पड़ी, आज मिनिट में पिटा ही खाली हो गई, लाड़ी ने पूचा काकी पेट भर गया, जैसे थोड़ी सी वर्सा धंड़ा की अस्थान पर और गर्मी पैदा कर देती है, उस भात इन दोनों पूरियों ने काकी की चुधा और इच्छा को और जित कर दिया था, बोली, नहीं बेटी, जाकर अमा से और मांग लाओ, रड़की ने कहा, उमा सोती है, जाओंगी तो मारेंगी, खाकी ने पिटारे को फिर ट्रटो लाओ, उसमें कुछ खुर्चन गिरी थी, बार बार होट चाटती, चटखारे बती, फिदे मसूस रहा था कि और पुडियां कर सिपाओं, संदोश से तु तूट जाता है, तब इच्छा का बहा अपरमित हो जाता है, मतवालों को नद का स्मरन करना उन्हें मदान दो बनाता है, कागी का अधीरमन इच्छाओं के प्रबल प्रवा में बह गया, उचित और उचित का विशार चाता पर कुछ देर तक उस इच्छा को रोकती रही, आसा लाड़ी से बोली, मेरा हाथ पकड़ कर वहाँ ले चलो, जहां मैं मानों ने बैट कर भोजन किया है, लाड़ी उनका विप्राय ना समझे, उसने कागी का हाथ पकड़ा अले जाकर जूटे पत्तलों के पास बिठा दिय दीन, चुरादूर, हत ग्याने बुगिया, पत्तलों से पूड़ीं को टुकड़े चुन जुटन कर भच्छन पने लेगे, ओ, नहीं कितनी स्वाधिष्ट था, खचोनियां कितनी सलोंगे, खस्ता कितनी सुकोंबल, काकि बुद्धीन होते हुए भी इतना जानती थी, कि मै मैं हवाँ काम कर रही हूँ, जो मुझे कधा पिना करना चाहिए, मैं दूसरों की जूटी पत्तले चाट रही हूँ, परंदो बुढ़ापा, तृष्णा रोग का अंतिन समय, जब संपून इच्छाएं, एक ही केंद्र पर आ जाती है, बुडी काकी में है केंद्र, उनकी खादेन जी आँ, खीक उसी समय रूपा की आँख हुई, उसे मालूम हुआ कि लाड़ली मेरे पास नहीं है, वह चांकी चार पाई के इधर उधर तातने लगी कि कहीं नीचे तो नहीं गिर पड़ी, उसे वहाँ ना पाकर वह उठी तो क्या देख दी है, कि लाड़ली जू किसी गाय की गर्दन पर छूरी चलते देख जो ववस्ता उसकी होती बहुरी समय हुई, एक ब्रामपनी दूसरे की जूकी पतल रटोले, इस से थिक सोक्त मैद्रिस्य असंभाव था, पूरियों के कुछ ग्रासों के लिए उसकी चचेरी सास ऐसा निक्रिट करम कर रही है, यह वद्रिस्य था, जिसे देखकर देखने वालों के रिदे कहां पुठते, ऐसा प्रतीत होता, मानों चमीन रुख गई, आसमान चक्कर खा रहा है, संसार पर कोई आपती आने वाली है, रूपा को प्रोध ना आया, सोक के सब्मुक प्रोध कहां, करुणा और भै से उसकी आखे बराई, इस अधर्म का भागी कौन है, उसमें सचे इजदे से करमंडल की ओर हांग लाकर कहा, प्रमत्मा मेरे बच्चों पर दया करो, इस अधर्म का दंड मुझे मद दो, नहीं तो मिरा सत्या नाश उलाए, रूपा को अपनी स्वार्थ परता और अन्याय इस प्रक अच्छ रूप में कभी न दिख पड़े थे, हाँ सोचने ले, हाई, कितनी निर्दें, जिसकी संपत्ति से मुझे दो सो रूपए आय हो रही है, उसकी यह दुर्गती और मेरे कारण, यह नाया मैं भगवान उससे बड़ी भारी चुप भी, मुझे छमा करो, आज मेरे बे पह वै कर दिये, परत जिसकी बदलत हजारों रूपए खाये, उसे इस उत्सव में भी भरफेट फोचन ना दे सकी, कि अवल इसी कारण तो वह बिद्धा सहाय है, रूपा ने दिया जलाया, अपने फंडाले का दौर खोला, एक थाली में संपूर्ण सामंक्रियां सजा कर बूरी काकी की ओर चली, आधी राज जा चुकी थी, आकास पर तारों के थाल सजे हुए थे, और उन पर बैठे हुए देवगन स्वरगी पदार सचा रहे थे, पर दौन में किसी को वह परमानंद प्राप्त ना हो सका था, जो बूरी काकी को अपने समुत थाल लेकर पर मात्मा से प्राप्त ना कर दो कि वह मेरा अप्राप्त चमा करते हैं। करते हैं।